तो स्वागत है आप सभी का और नमस्कार। देखिए, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं भारतीय संविधान एवं राज्य से सम, एवं राज्य व्यवस्था से संबंधित कुछ प्रश्न के बारे में। तो इसमें 20 क्वेश्चन का एक सेट है। तो ये एम पी पी एस सी 2020 के एग्जाम जो पेपर होना है उसके लिए है ये। तो देखिएगा, शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक से कि इनमें से कौन नीति आयोग से संबंधित है। विकल्प दिया गया है नरेंद्र मोदी, कौशिक बसु, अमर्त्य सेन, पी चिदम्बरम। तो यहाँ पर जो सही विकल्प है इसका वो है ए, नरेंद्र मोदी। क्यों? क्योंकि नीति आयोग के अध्यक्ष देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ कि वित्त आयोग और योजना आयोग के परस्पर विलय का सुझाव किसने दिया। ये क्वेश्चन वर्ष 2015 में आया था। विकल्प है D D Basu, Bhalchandra Goswami, M V Mathur और आशुतोष पांडे। तो इसका जो सही विकल्प है वो है एम वी माथुर। इनके द्वारा वित्त आयोग और योजना आयोग के परस्पर विलय का सुझाव दिया गया था। और ये एम वी माथुर की बात कर रहा हूँ, ये अर्थशास्त्री थे। इसके अलावा ये तीसरे वित्त आयोग के सदस्य थे, मेंबर, है ना। और डी डी बसु की बात कर लें तो ये भारतीय संविधान एक परिचय के लेखक हैं, ये संविधानविद थे ये। और भालचंद्र गोस्वामी की बात करें तो ये राजनीति और संसदीय मुद्दों के विशेषज्ञ थे। इसके अलावा ये राजस्थान विधानसभा के पहले उप सचिव रहे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तीन है कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है। विकल्प दिया हुआ है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, आरबीआई का गवर्नर। तो नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। बी विकल्प इसका सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ कि राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के सचिव के रूप में भूमिका कौन निभाता है। राष्ट्रीय विकास विकास परिषद, इसका विकल्प है सचिव वित्त मंत्रालय का, योजना मंत्रालय का, नीति आयोग का और योजना आयोग का। तो इसमें बी विकल्प तो हो ही नहीं सकता क्योंकि योजना मंत्रालय है ही नहीं और योजना आयोग को अब खत्म कर दिया गया है। तो इसका जो सही विकल्प है वो है सी, सचिव नीति आयोग का। यानी कि जो नीति आयोग का सचिव होता है वो राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के रूप में भूमिका निभाता है। देखिए, राष्ट्रीय विकास परिषद की अगर हम बात कर लें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी योजना आयोग के साथ साथ, और ये देश के विकास के लिए कार्य करने वाली संस्था है। वर्ष 2016 में कहा गया था कि इसको अब समाप्त कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा कोई भी अब तक सरकार की तरफ से घोषणा या लिखित में जानकारी नहीं दी गई है। तो एक ही क्वेश्चन बन सकता है। और पहले क्या था, चूँकि योजना आयोग था तो इसके जो सचिव हुआ करते थे वो योजना आयोग के सचिव इसके सचिव हुआ करते थे। लेकिन अब चूँकि योजना आयोग खत्म हो गया है तो इसका सही जवाब होगा नीति आयोग। राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्यों की बात कर लें तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसमें शामिल होते हैं, केंद्र शासित प्रदेश के भी प्रशासक या मुख्यमंत्री वहाँ पे शामिल होते हैं और मंत्रिपरिषद के मंत्री शामिल होते हैं इसमें राष्ट्रीय विकास परिषद में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है कि चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष इनमें से कौन थे? विकल्प दिया गया है A M Khusro, K C Pant, doctor Y V Reddy और डी विकल्प है सी रंगराजन। तो इसका जो सही विकल्प है वो है डॉक्टर why we Reddy. ये चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे और चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिश 2015 से 2020 तक चली। और डॉक्टर why we Reddy की बात करें तो ये आरबीआई के 21वें गवर्नर थे, दो हज़ार, दो हज़ार तीन से आठ तक इनका कार्यकाल रहा। और चौदहवें वित्त आयोग की अगर हम बात करें तो चौदहवां वित्त आयोग 2013 में बना था और इसकी अनुशंसा 2015 से 2020 तक चली। ठीक है, अब थोड़ी सी हम ए एम खुसरो के बारे में जान लें तो ये भी ग्यारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे, जो कि ग्यारहवां वित्त आयोग उन्नीस सौ अंठानवे में गठित किया गया था और ग्यारहवां वित्त आयोग का सुझाव वर्ष 2000 से 2005 तक चला। और ए एम खुसरो ये राजशाही, जो हैदराबाद का निजाम शाही परिवार था, उससे संबंध रखते थे और ये जन्म जर्मनी में भारत के राजदूत रहे 1980 से बयासी में। अब केसी पंत की बात कर ले तो ये रक्षा मंत्री रहे और उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ नवासी तक, और इन्हीं के समय में मिग 29 जो लड़ाकू विमान है वो इन्हीं के प्रयासों से लिया गया था। ठीक है, और पंद्रहवें वित्त आयोग की बात कर लें तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं, यानी कि नंद किशोर सिंह, और इसका जो चलेगा ये 2020 से 2025 तक इसके सुझाव चलेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ कि संविधान लागू होने के पश्चात अब तक कुल कितने वित्त आयोग बनाए जा चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें, संविधान लागू होने के पश्चात, तो संविधान लागू कब हुआ था देश में? 26 जनवरी सन 1950 को, तो उससे अब तक, तो यहाँ पे जो विकल्प दिए हुए हैं देख सकते हैं आप, तो इसमें विकल्प डी सही है, यानी कि 15 अब तक बनाए जा चुके हैं, 2025 तक इसका कार्यकाल रहेगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सात है कि संघ एवं राज्यों के बीच करों के विभाजन संबंधी प्रावधानों को क्या किया जा सकता है? विकल्प ए, राष्ट्रीय आपात के समय निलंबित किया जा सकता है। बी, वित्तीय आपात के समय निलंबित किया जा सकता है। सी, मात्र राज्य की विधा, राज्यों की विधायिकाओं के बहुमत की सहमति से ही निलंबित किया जा सकता है या फिर किसी भी परिस्थिति में निलंबित नहीं किया जा सकता। तो ये केंद्र राज्य संबंध के संबंध संबंध में ये क्वेश्चन है। तो ये जो कर का जो विभाजन होता है ये किसी भी कीमत में नॉर्मली निलंबित नहीं किया जाता, लेकिन जब राष्ट्रीय आपात लगा होता है यानी कि देश में तीन सौ बावन लगा हो तो इसे निलंबित किया जा सकता है। और इसमें होता ये है अनुच्छेद तीन सौ बावन के समय, राष्ट्रीय आपातकाल के समय, कि सरकार को भंग नहीं किया जाता बल्कि उसको निलंबित कर दिया जाता है और जो भी काम है केंद्रीय सरकार खुद अपने हिसाब से करती है। तो जो संघ और राज्य के बीच करों के विभाजन संबंधी प्रावधान है उनको राष्ट्रीय आपातकाल के समय निलंबित किया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है कि निम्न में से कौन केंद्र एवं राज्यों में राजस्व बंटवारे के लिए मापदंडों की अनुशंसा करता है? यहाँ पे विकल्प दिया हुआ है वित्त आयोग, नीति आयोग, अंतर्राज्यीय परिषद, केंद्रीय वित्त मंत्रालय। तो इसका सही जवाब है ए, वित्त आयोग। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और थोड़ी सी वित्त आयोग की अगर हम बात कर लें तो वित्त आयोग के बारे में अनुच्छेद 280 बताया गया है। इसके अलावा संविधान के भाग 12 में, है ना, भाग 12 ये है कि दो सौ चौंसठ से 300 क तक इसमें अनुच्छेद है। वित्त संपत्ति, संविदाएँ और वाद से संबंधित है ये, तो वित्त आयोग इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 9 की तरफ कि वे विषय जिस पर केंद्र और राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं वो किस सूची में आती हैं। पहला दिया हुआ है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, अवशिष्ट सूची। तो इसका सही जवाब है सी, समवर्ती सूची। क्योंकि देखिए संघ सूची पे कानून बनाने का अधिकार सिर्फ राज्य केंद्र सरकार को है, राज्य सूची पर राज्य सरकार को है और समवर्ती सूची पर दोनों बना सकती हैं। और अवशिष्ट सूची की बात करें तो अवशिष्ट सूची पर कानून सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार बना सकता है, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा सी, समवर्ती सूची। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ कि विधायी शक्तियों का केंद्र एवं राज्यों के मध्य वितरण संविधान की किस अनुसूची में दी गई है। तो इसमें दिया है छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, किस अनुसूची में दिया गया है? तो सातवीं अनुसूची में। देखिए राज्य सूची के लिए अलग विषय बनाए गए हैं, केंद्र सूची के लिए अलग विषय बनाए गए हैं, समवर्ती सूची के लिए अलग विषय बनाए गए हैं। तो यहाँ पे सही जवाब है सातवीं अनुसूची। और छठवीं अनुसूची की अगर हम बात कर लें तो छठवीं अनुसूची जो है ये असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध करता है, जबकि आठवीं अनुसूची में जो भारतीय भाषाएँ हैं उनके बारे में बताया गया है। और नौवीं अनुसूची की बात करें तो नौवीं अनुसूची में ऐसे विषयों को रखा गया है जिनकी संवैधानिक, जिनको संवैधानिक समीक्षा से बाहर रखा गया था वर्ष 1973 तक के मामलों के लिए। ठीक है, अब आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ कि केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के वितरण के लिए भारतीय संविधान तीन अनु तीन सूचियों को प्रस्तुत करता है, है ना, सातवीं अनुसूची के तहत। तो निम्न में से कौन से दो अनुच्छेद शक्तियों के वितरण को विनियमित करते हैं? तो यहाँ पे अनुच्छेद दिए हुए हैं, ए में है चार पाँच, बी में है एक सौ इकतालीस एक सौ बयालीस, सी में है छप्पन संतावन और डी में है दो सौ पैंतालीस और दो सौ छियालीस। तो अनुच्छेद चार और पाँच की बात करें तो अनुच्छेद चार जो है ये भारत के बारे में बताता है, मतलब भाग एक का अनुच्छेद, भाग एक में अनुच्छेद चार जो कि अनुच्छेद दो और तीन के तहत बनाई गई विधियों के बारे में बताता है। और पाँच की अगर हम बात करें तो ये संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता के बारे में बताता है, तो ये हो नहीं सकता। यहाँ पर जो सही विकल्प है वो है विकल्प डी, अनुच्छेद 245 और अनुच्छेद 246। इसका सही विकल्प डी है। तो इसका जो सही विकल्प है वो है डी, अनुच्छेद 245 और 246, जो कि भाग 11 में है ना, हम्म, भाग 11 है, संघ एवं राज्यों के बीच संबंध, जो कि 245 से दो है, वहाँ पे ये दिया है 245 और 246 है ना। तो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। तो ये है कि भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं, ये पूछ लिए यहाँ पे। हाँ, तो यहाँ पर सही विकल्प है इसका भाग 11। भाग 11 में 245 से दो तक केंद्र राज्यों के बीच संबंध बताए गए हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ कि निम्न में से किस अनुच्छेद के अनुसार भारतीय संविधान के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में प्रावधान दिया हुआ है। तो इसका विकल्प क्या है? इसका सही विकल्प है सी, अनुच्छेद दो यानी कि भाग 11 के तहत ही अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की व्यवस्था की गई है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ कि क्षेत्रीय परिषदों का सृजन हुआ है। विकल्प दिया है संसदीय कानून के द्वारा, संविधान के द्वारा, राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा और सरकारी संकल्प द्वारा। तो इसका सही विकल्प है ए, संसदीय कानून के द्वारा क्षेत्रीय परिषदों का सृजन किया गया है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ बढ़ते हैं कि अंतर्राज्यीय परिषदों का निर्माण स्रोत है। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा इसके बारे में, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ है। बहरहाल यहाँ पे विकल्प दिया हुआ है ए संसदीय कानून, संवैधानिक, मुख्यमंत्री सम्मेलन द्वारा स्वीकृति संकल्प से, नीति आयोग की अनुशंसा द्वारा। तो यहाँ पे सही विकल्प है संवैधानिक। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ कि वित्त आयोग का गठन किया जाता है प्रत्येक कितने वर्ष बाद, है ना। वित्त आयोग वही दो सौ अनुच्छेद दो सौ अस्सी में इसके बारे में बताया गया है। तो हर पाँचवें वर्ष वित्त आयोग का गठन किया जाता है। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ए, पाँचवें वर्ष। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर सत्रह ये है कि वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है, यानी कि एक सदस्य, एक अध्यक्ष होता है और अन्य कितने सदस्य होते हैं। ए विकल्प है पाँच सदस्य, सात अन्य सदस्य, चार अन्य सदस्य, अन्य उतने सदस्य जितने समय समय पर राष्ट्रपति निर्णित करे। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा चार अन्य सदस्य, यानी कि वित्त आयोग में कुल पाँच सदस्य होते हैं अध्यक्ष समेत। तो इसका सही विकल्प सी, चार अन्य सदस्य। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ कि योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया। तो इसका सही विकल्प है इनमें डी, नरेंद्र मोदी के द्वारा एक जनवरी 2015 को इसका अंत किया गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ कि राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है। विकल्प दिया हुआ है भारत के नीति आयोग का उपाध्यक्ष, वित्त मंत्री, उपराष्ट्रपति, भारत का प्रधानमंत्री। तो इसका डी विकल्प सही है कि राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ बढ़ते हैं कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी। सोलह जनवरी 2015, 20 मार्च 2015, 20 फरवरी 2014 या फिर एक जनवरी 2015 को। तो इसका सही विकल्प है डी, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। तो ये था भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था संबंधित कुछ प्रश्न। नमस्कार, जय हिंद।